सरफिरा अपने पहले मंडे एक करोड़ पैंतालीस लाख रुपए, सेल्फी अपने फर्स्ट मंडे एक करोड़ पचास लाख रुपए। भाई साहब मिशन रानीगंज ने भी दो करोड़ गाइस कुछ किया। इवन रनवे थर्टी फोर ने भी मंडे के दिन ठीक कलेक्शन किया। लेकिन ये क्या हुआ भाई, Auron Mein Kaha Dum Tha अपने फर्स्ट मंडे को किस तरीके के कलेक्शन कर रही है। और आज है ट्यूसडे, क्या आएंगे दोस्तों आज के दिन नंबर। वहीं उलझ के भी दोस्तों Box Office Collection दोस्तों किस तरीके का हो रहा है इस वीडियो में दोस्तों हम लोग जानेंगे। देखो भाई, कहने की बात यह है कि Auron Mein Kaha Dum Tha बॉक्स ऑफिस में दोस्तों कह सकते हैं कि बिल्कुल बुरी तरीके से दोस्तों फ्लॉप हुई है। ऐसा नहीं है कि नॉर्मल तरीके से फ्लॉप, मतलब ऐसा नहीं है कि फ्लॉप सिर्फ डिज़ास्टर। तो गाइज़ यहाँ पे हमने इससे पहले बड़े बड़े डिज़ास्टर देखे हैं, लेकिन इसके कलेक्शन गाइज़ कह सकते हैं कि बहुत ही ज़्यादा वर्स्ट हैं। लेकिन यहाँ पे देखो हमारा काम है कलेक्शन बताने का, एटलीस्ट सेवन डे तो दोस्तों हम लोग इसकी रिपोर्ट्स आपको देते रहेंगे सुबह शाम। काफ़ी सारे लोगों की निगाहें हैं कि आखिर क्या हो रही है कमाई। तो गाइज़ यहाँ पे अगर मैं आपको सरफिरा का बताऊँ तो एक करोड़ पैंतालीस लाख रुपए उसने किया था और मुझे लग रहा था कि शायद इससे कम किसकी ही होगी कमाई। हालांकि ये मूवी अगर पाँच जुलाई को आया थी, जब कल की रिलीज़ हुई थी उसके अगले हफ्ते, तो भाई ये मूवी फर्स्ट डे भी दोस्तों करोड़ नहीं कर पाती। लेकिन अगर मैं दोस्तों आपको बता के चलूँ कि क्या आए कल के अर्ली एस्टिमेट, तो रात को साढ़े ग्यारह परसेंट की दोस्तों Auron Mein Kaha Dum Tha की ऑक्यूपेंसी आई। मुझे लग रहा था कि शायद नब्बे लाख या फिर पंचानवे लाख रुपए आएगा, <laughs> लेकिन थोड़ा तो गाइस कह सकते हैं कि मामला यहाँ पे करोड़ तक तो पहुँचा ही पहुँचा है, एक करोड़। और इस तरीके से चार दिनों में दोस्तों ये मूवी सात करोड़ पचहत्तर लाख रुपए ही कुछ जमा कर पाई, अभी भी डबल डिजिट नहीं। दोस्तों अगर हम लोग उलझ की बात करते हैं, उलझ के Box Office Collection की, तो उलझ साठ लाख रुपए दोस्तों करने में कामयाब रही, यानी कि चालीस लाख रुपए कम Auron Mein Kaha Dum Tha से। तो गाइज इस तरीके का कुछ सीन रहा इस मूवी का, इस तरीके से गाइज कुछ सिनारियो। लेकिन काफ़ी सारे लोग मेरे से पूछ रहे हैं कि लोगों को तो शायद Auron Mein Kaha Dum Tha अच्छी लग रही थी। तो गाइज यहाँ पे Auron Mein Kaha Dum Tha का हम लोग बुक माई शो रेटिंग और I M D B rating दोस्तों चेक करते हैं कि आखिर किस तरीके का सीन है। उसके बाद हम लोग आज की दोस्तों बातें करेंगे। तो गाइज अगर हम लोग Auron Mein Kaha Dum Tha कि आज I am D B की जो गाइज लिस्ट है, मतलब I am D B की जो रेटिंग है उसको चेक करते हैं तो कुछ फाइव पॉइंट थ्री। जी हाँ गाइज, यानी कि गाइज ऐसा नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे लोगों ने इस मूवी को बज़ के वजह से ही कम अंक दिया है, मतलब कम कम रेटिंग दिया है। ऐसा नहीं है कि इसकी बज़ नहीं था तो लोगों ने पहले ही फ्लॉप बोल दिया। भाई साहब यहाँ पे इससे अच्छी रेटिंग तो उलझ की है। दोस्तों अगर हम लोग उलझ की बात करते हैं, उलझ के अगर हम लोग दोस्तों I am D B की रेटिंग की बात करते हैं तो अप्रॉक्सीमेटली ये है एट पॉइंट थ्री।
जी हाँ, इस उलझ मूवी की रेटिंग देखने के बाद भाई मैं हैरानी में हूँ। और मैं वैसे मैं हैरानी में क्यों हूँ, क्योंकि मैंने तो अच्छा ही रिव्यू दिया था, मुझे मूवी सही लगी थी भाई, जो जो सही लगी थी वो मुँह पे बोलूँगा। लोग बोल रहे हैं कि ये कैसे हो गया, वो कैसे हो गया, इंडिया में आ गया पाकिस्तान का सीएम पीएम और उसको बचा लिया, यहाँ पे जाह्नवी क्या करेगी, क्या बनेगी स्पाई, उल्लू बनाया। लेकिन गाइस जाह्नवी कपूर ने अच्छा काम किया है, मेरे को तो भाई अच्छी लगी गाइस उसकी काम। आईएमडीबी की जो गाइस ये रेटिंग है ये इस ओर इशारा कर रही है कि ये मूवी एटलीस्ट जनता ने तो दोस्तों इसको सराहा है, न केवल आईएमडीबी बल्कि दोस्तों अगर आप लोग बुक माई शो रेटिंग भी देखते हो तो 7.1, जी हाँ 7.1, जो कि मेरे हिसाब से ठीक ही है भाई। बुक माई शो में लोग कमर्शियल दोस्तों देखने आते, मतलब कमर्शियल सक्सेस पता चलता है वहाँ से, तो एज आ क्रिटिक्स भी अच्छा रेटिंग इसको मिला था और एज आ आईएमडीबी और बुक माई शो। लेकिन आप लोग बोलोगे कि आज क्या आएगा, शोज़ गिर रहे हैं दोस्तों, कल भी शोज़ गिरे, संडे से मंडे शोज़ गिरे, मंडे से आप ट्यूजडे, यहाँ ट्यूसडे शोज़ गिरे। लेकिन मुझे बताना हो कि ये क्या कमाई कर सकती है दोनों ही मूवी आज, तो Auron Mein Kaha Dum Tha का दम और निकलेगा और ये मूवी करोड़ों से भी दोस्तों नीचे आएगी। कल तो फिर भी करोड़ हो गया, लेकिन आज ये मूवी 90 लाख या फिर 80 लाख के बीच में दोस्तों कुछ करने वाली है। यानी कि दोस्तों इसकी जो कमाई है पौने नौ करोड़ दोस्तों हो जाएगा, डबल डिजिट अभी भी नहीं। गाइस अगर हम लोग यहाँ पे उलझ की बात करते हैं तो उलझ की कमाई फर्स्ट डे एक करोड़ पंद्रह लाख रुपए थी। उसके हिसाब से अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो 50% का ड्रॉप लगता है, तो हम लोग किसी मूवी को कहते हैं कि ठीक ड्रॉप लगा। तो फर्स्ट डे से डे फोर में ड्रॉप इसका 40% ही लगा है। तो गाइज यहाँ पे 40 से 45%, तो यहाँ पे इसका ड्रॉप वगैरह सब कुछ सही है, लेकिन भाई ओपनिंग ही बेकार है। तो भाई साहब 5-6 करोड़ रुपए में क्या ही होगा दोस्तों। तो मूवी ये भी डिजास्टर ही है, लेकिन मूवी अच्छी थी। आज उलझ मूवी 50 लाख रुपए कर सकती है। क्या कहना है दोस्तों आपको बताना ज़रूर। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।